Welcome दोस्तों, ये है Realme P1 Speed 5G जिसकी ऑफर के साथ स्टार्टिंग प्राइस हमें 15,999 रुपीज़ के अराउंड हमें देखने मिलती है। और ये है Realme Narzo 70 Turbo जिसकी स्टार्टिंग प्राइस हमें 15,999 रुपीज़ के अराउंड हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पर दोनों ही सिमिलर प्राइस रेंज में होने के कारण बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन में है कि इन दोनों में से हमें कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम फुल डिटेल में कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे कि इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले पार्ट से। तो दोनों के ही डिस्प्ले आपको एकदम सेम ही देखने को मिलती है। दोनों में ही आपको 6.67 इंचेस की full HD plus OLED display देखने मिलती है। दोनों में ही आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने मिलता है। दोनों में ही आपको 2000 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने मिलती है। दोनों में ही आपको 93% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने मिलता है और दोनों में ही आपको फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलती है। यहाँ पर डिस्प्ले स्पेक्स आपको एकदम सेम ही डिट्टो सेम देखने को मिलते हैं। तो डिस्प्ले पार्ट में आप किसी को भी कंसिडर कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम इन स्मार्टफोन्स के परफॉर्मेंस पार्ट की बात करें तो Realme P1 Speed में आपको MediaTek Dimensity 7300 chipset देखने मिलता है, जो कि फोर एन एम बेस एक फाइव जी पावरफुल और एनर्जी एफिशिएंट चिपसेट है। और इसका अंतुतु स्कोर आपको लगभग सात लाख के अराउंड हमें देखने मिलता है। और इसमें आपको eight G B RAM one twenty eight G B storage और eight G B RAM two fifty six G B storage वाले वेरिएंट भी देखने मिलते हैं। और इसमें आपको L P D D R four X RAM and U F S three point one storage देखने को मिलती है। वहीं Realme Narzo 70 Turbo में भी आपको MediaTek Dimensity 7300 chipset देखने मिलता है, जो कि फोर एन एम बेस एक फाइव जी पावरफुल और एनर्जी एफिशिएंट चिपसेट है। और इसका अंतुतु स्कोर आपको लगभग साढ़े सात लाख के अराउंड हमें इसका अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है। और इसमें भी आपको eight G B RAM one twenty eight G B storage और eight G B RAM two fifty six G B storage वाले वेरिएंट भी देखने मिलते हैं। और इसमें भी आपको L P D D R four X RAM and U F S three point one storage देखने को मिलती है। यहाँ पर परफॉर्मेंस पार्ट भी एकदम आपको सेम ही देखने को मिलता है। दोनों में ही आपको same chipset Dimensity 7300 chipset देखने को मिलता है। दोनों में ही RAM and storage variant and RAM and storage type भी आपको एकदम सेम ही देखने मिलते हैं। बस Realme P1 Speed का जो अंतुतु स्कोर है वो आपको सात लाख के अराउंड देखने मिलता है। वहीं Realme Narzo 70 Turbo का जो अंतुतु स्कोर है वो आपको साढ़े सात लाख के अराउंड देखने मिलता है। यहाँ पर परफॉर्मेंस पार्ट भी आपको लगभग सेम ही देखने मिलता है, आप किसी को भी कंसिडर कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम इन स्मार्टफोन्स के कैमरा पार्ट की बात करें तो कैमरा पार्ट भी आपको एकदम सेम ही देखने मिलता है। दोनों में ही आपको 50 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने मिलता है, जिसमें कि दोनों में ही आपको 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलता है। और दोनों में ही आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर कैमरा पार्ट भी आपको एकदम डिट्टो सेम ही देखने मिलता है। कैमरा पार्ट में भी आपको किसी को भी कंसिडर कर सकते हैं।
और नेक्स्ट हम इन स्मार्टफोन्स के बैटरी बैकअप की बात करें तो दोनों में ही आपको 5000 mAh की एक पावरफुल बैटरी देखने को मिलती है और दोनों में ही आपको 45 वोट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। यहाँ पर बैटरी डिपार्टमेंट में भी आपको दोनों ही स्मार्टफोन एकदम सेम ही देखने को मिलते हैं, आप किसी को भी कंसिडर कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम इस स्मार्टफोन्स के कुछ एक्स्ट्रा डिटेल की बात करें तो एक्स्ट्रा डिटेल भी लगभग आपको सेम ही देखने को मिलती है। दोनों में ही आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलते हैं, दोनों में ही आपको 3.5 पॉइंट mm ऑडियो जैक देखने को मिलता है, दोनों में ही आपको इन फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, दोनों में ही आपको फेस अनलॉक फीचर एंड छोटे मोटे सारे सेंसर देखने को मिलते हैं और दोनों ही आपको Android 14 out of the box के साथ देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा डिटेल भी लगभग आपको सेम ही देखने को मिलती है। तो लास्ट में अगर हम मेन कंक्लूजन की बात करें तो कंक्लूजन यही रहेगा कि दोनों के जो स्पेक्स है वो डिट्टो आपको सेम ही देखने को मिलते हैं, कुछ भी आपको चेंजेस देखने को नहीं मिलता है, तो आप किसी को भी कंसिडर कर सकते हैं। बस जो Realme Narzo 70 Turbo जो स्मार्टफोन है ये आ, बिना ऑफर के आपको 15,999 रुपीज़ के अराउंड देखने को मिलता है। तो क्योंकि इसमें हमें ऑफर का कोई झंझट नहीं रहती, कार्ड ऑफर वो ऑफर वगैरह, इसलिए आप Realme Narzo 70 Turbo की तरफ जा सकते हैं। बाकी दोनों ही स्मार्टफोन आपको एकदम सेम ही देखने को मिलते हैं।